Namskaar doston, A3 Hindi में आपका स्वागत है। आज है मेरे पास Samsung Galaxy J2 2018 और Samsung Galaxy J2 Pro camera comparison के लिए। दोनों ही डिवाइसेस में आपको 8 8 मेगापिक्सल का मिलता है Rear Camera और 5 5 मेगापिक्सल का मिलता है Front Camera, और चारों ही कैमरे का अपर्चर साइज है f2.2। J2 2018 में आपको Front पर LED flash मिल जाता है, जबकि J2 Pro में आपको Front पर LED flash नहीं मिलेगा। बात करें Camera मोड्स की तो दोनों ही डिवाइसेस में आपको लगभग सेम Camera मोड्स मिल जाते हैं, जैसे auto mode, pro mode, panorama mode, beauty effect and HDR mode. इसके अलावा बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो J2 Pro से आप कर सकते हो HD video तक की रिकॉर्डिंग, तो वहीं J2 2018 से आप Full HD तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। दोनों ही डिवाइसेस में आपको जेस्चर कंट्रोल भी मिल जाता है। इसके अलावा J2 2018 में आपको फ्लोटिंग Camera बटन भी मिल जाएगा। बात करें अगर Front कैमरे की तो नाइट में Selfie लेने के लिए दोनों ही डिवाइसेस में आपको स्क्रीन फ्लैश का सपोर्ट मिल जाएगा। हालांकि J2 2018 में स्क्रीन फ्लैश के साथ साथ LED flash का सपोर्ट भी दिया गया है। बात करें अगर ब्यूटी इफेक्ट की तो J2 2018 में आपको मिलता है एक एडवांस ब्यूटी इफेक्ट, तो वहीं J2 Pro में आपको एक नॉर्मल ब्यूटी इफेक्ट मिलेगा, जहां आप केवल अपनी स्किन टोन को ही एडजस्ट कर पाओगे। तो फीचर्स के मामले में दोनों ही डिवाइसेस लगभग सेम है। अब चलिए चलते हैं Camera रिजल्ट्स की ओर। तो दोनों ही डिवाइसेस के Camera रिजल्ट्स में भी आपको बहुत ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। कहीं कहीं आपको थोड़ा बहुत कलर टोन में डिफरेंस देखने को मिलेगा, और वो है J2 2018 के Camera सॉफ्टवेयर की वजह से। J2 2018 में आपको थोड़ा एडवांस Camera सॉफ्टवेयर मिलता है जो आपके ISO level को और ज़्यादा अच्छे से बैलेंस करता है। इसके अलावा एक्सपोजर टाइम को भी अच्छे से बैलेंस करता है। इसी वजह से J2 2018 के जो कुछ पिक्चर्स हैं वहां आपको अच्छी कलर टोन देखने को मिलेगी as compare to Galaxy J2 Pro। और ये डिफरेंस और ज़्यादा तब देखने को मिलता है जब प्रॉपर लाइट ना हो। आउटडोर में भी अगर थोड़ी सी लो लाइट में अगर आप पिक्चर कैप्चर करते हो तो J2 2018 में आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। प्रॉपर लाइट में आपको दोनों ही डिवाइसेस से कैप्चर किए गए पिक्चर्स में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा और ज़्यादातर पिक्चर्स आपको ऐसे लगेंगे जैसे वो एक ही कैमरे से कैप्चर किए गए हों। बात करें HDR mode की तो यहाँ भी J2 2018 J2 Pro से बेहतर है। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि एडवांस Camera सॉफ्टवेयर आपको मिलता है J2 2018 के साथ, तो यहाँ भी वो अपने ISO level को, एक्सपोजर टाइम को, सारी चीज़ों को अच्छे से बैलेंस करता है और इस वजह से आपको शैडो फ्री पिक्चर J2 2018 में मिलती है। हालांकि J2 Pro भी अच्छा काम करता है HDR mode में, लेकिन जब दोनों पिक्चर्स को Compare करें तो J2 2018 के पिक्चर ज़्यादा अच्छे नजर आते हैं as compare to J2 Pro। बात करें अगर लो लाइट की तो दोनों ही डिवाइसेस के कैमरे एवरेज है। यहाँ दोनों डिवाइसेस के पिक्चर्स में आपको नॉइज देखने को मिलेगा। बात करें कलर टोन की तो कमरे के अंदर जो लाइट सोर्स था वो है हल्के से ग्रीन कलर का, तो J2 2018 में तो आपको मिलता है नेचुरल कलर टोन, लेकिन J2 Pro में आपको लो लाइट में अगर आप पिक्चर कैप्चर करते हो तो वहां आपको व्हाइट टोन और रेड टोन थोड़ी सी दिखाई देने लगेगी। बात करेंगे Front कैमरे की तो दोनों ही डिवाइसेस के Front कैमरे यहाँ ठीक ठाक हैं। ब्यूटी इफेक्ट अच्छा वर्क करता है। इसके अलावा Comparison की बात करें तो कुछ पिक्चर्स मुझे J2 2018 में ज़्यादा अच्छी लगती है तो कुछ पिक्चर्स लगती है J2 Pro में। तो Front कैमरे के लिए हम कह सकते हैं कि दोनों ही डिवाइसेस सेम हैं।
बात करें अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की तो J2 2018 से आप कर सकते हो Full HD तक की वीडियो रिकॉर्डिंग, तो J2 Pro से आप कर सकते हो HD तक की वीडियो रिकॉर्डिंग। बात करें कलर टोन की तो वो दोनों ही वीडियो में आपको सेम नजर आ रहा होगा। हालांकि बात करें अगर शार्पनेस की, डिटेलिंग की, तो वो J2 2018 में आपको अच्छी मिलेगी क्योंकि वहां आप अच्छे रेजोल्यूशन की वीडियो कैप्चर कर सकते हो, जबकि J2 Pro में आप कर सकते हो केवल HD तक की वीडियो रिकॉर्डिंग, तो वहां आपको डिटेलिंग उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी जितनी आपको J2 2018 में मिल जाएगी। तो यही मेरा Camera Comparison था दोनों ही डिवाइसेस के बीच। सेम Camera Specifications होने के बावजूद भी J2 2018 में आपको एक इंप्रूव Camera मिलता है as compare to J2 Pro। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला वीडियो मैं जल्दी ही अपलोड करूंगा, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।